राधे राधे, जय श्री कृष्णा। अब तक हमने माघ मास के 27 अध्याय सुने हैं। आज हम माघ मास का 28वां अध्याय और 28वें दिन की स्नान की पुण्य फल देने वाली कथा सुनेंगे। अगर आपका कोई भी अध्याय सुनने से छूट गया है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं उसका लिंक छोड़ दूंगी, आप वहां से अपना छूटा हुआ अध्याय सुन सकते हैं। आइए अब हम समय गंवाए बिना माघ मास के महात्म्य का 28वां अध्याय सुनते हैं। इस अध्याय में अछोद सरोवर की कथा तथा गंधर्व कन्याओं का बटुक से विवाह वाली कथा का संपूर्ण वर्णन आएगा। वशिष्ठ मुनि राजा दिलीप से बोले कि हे राजन दिलीप, तुम ध्यान से सुनो। अछोद सरोवर में माघ स्नान करके ये सब लोग सुखपूर्वक और संतुष्ट होकर आकाश मार्ग से उस स्थान पर पहुंचे जहां गंगा जमुना का संगम था। लोमेश ऋषि वेदनिधि से बोले कि संसार के इस तीर्थ राज के श्रद्धा पूर्वक तुम सब लोग दर्शन करो। यह त्रिवेणी ही पाप नाशक अग्नि की महान कुंड है, जिसमें निरंतर अग्नि प्रदीप्त होती रहती है। यह तृप्ति को प्राप्त हुई अग्नि सबको पुष्ट करती है। यहीं पर 33 करोड़ देवी देवता संतुष्ट होकर आनंद पूर्वक विचरण करते हैं और स्वादिष्ट पर्याप्त सोमधारा पीते हैं। यहीं पर त्रिशूलधारी नीलकंठ महादेव जी प्रकट हुए थे। देवताओं से सेवित यह अक्षय वट है, जिसकी जड़ पाताल तक फैली हुई है। और मुरकुंडू के पुत्र मार्कंडेय जी जब प्रलय के समय संसार जल में डूबा रहता था, तब वे भगवान के मुख में प्रविष्ट हुए थे। वे ही जनार्दन भगवान इसी वटवृक्ष पर योग की निद्रा लेते हैं। यही महादेव जी की अति प्रिय सुंदरी भगवती भागीरथी गंगा है, जिसकी सिद्ध लोग सिद्धि के लिए सेवा करते हैं, जिसके स्नान से प्राणी सब मनोरथों को प्राप्त करते हैं। वही यह यमुना नदी है। भुक्ति और मुक्ति प्राप्त करने के लिए यहाँ समस्त प्राणी आते हैं और इसका जल पीकर मुक्त होते हैं। हे मुनिवर, गंगा यमुना का संगम बड़े पुण्य से प्राप्त होता है। इसमें स्नान करने से जन्म मृत्यु से छूटकर मनुष्य ज्ञान प्राप्त करके तर जाता है। सभी जंतु ज्ञान के बिना प्रयाग में स्नान करके मुक्त हो जाते हैं। यह देखकर ब्रह्मा जी ने यहीं पर महायज्ञ करके सृष्टि रचने की सामर्थ्य प्राप्त करी थी। इस त्रिवेणी में भगवान नारायण ने स्नान कर अमृत के मंथन के समय लक्ष्मी को पत्नी के रूप में प्राप्त किया था। त्रिशूलधारी महादेव जी ने एक बाण से यहीं पर त्रिपुर दैत्य को मार गिराया था।
एक समय इंद्र के शाप से जब उर्वशी स्वर्ग से भ्रष्ट हुई थी, तब उसने भी यहाँ स्नान किया था, जिसके प्रभाव से वह फिर स्वर्ग को चली गई। नहुषकुल के राजा ययाति ने स्नान कर वंशधर पुत्र को प्राप्त किया था। हे द्विश्रेष्ठ, इस पुण्य संगम में पुत्र चाहने वाले को जरूर स्नान करना चाहिए। यहीं पर इंद्र ने प्राचीन काल में अपनी माया से कुबेर के सब धन को स्नान करके पाया था। प्राचीन काल में नारायण तथा नर ने हजारों वर्ष तक यहाँ प्रयाग में निराहार रहकर उत्तम धर्म निभाया था। यहीं पर जैगीषव्य सन्यासी महादेव जी जैसे शक्तिशाली होकर विजयी हुए थे तथा अणिमादि योग के अति दुर्लभ ऐश्वर्य को प्राप्त करके महादेव जी की आराधना में तत्पर हुए कश्यप ऋषि ने यहीं पर तपस्या करी थी। इसी तीर्थ में तपस्या करके भारद्वाज कश्यप आदि सप्त ऋषियों में सातवें ऋषि हुए थे। हे ब्राह्मण, इसी क्षेत्र में प्राचीन काल में आत्मज्ञानी सनकादि ऋषियों ने योग रूपी फल की सिद्धि को पाया था। इस गंगा और यमुना के संगम में स्नान करने से सब पापों से छूटकर प्राणी आकाश में तारा रूप होते हैं, जिनसे समस्त आकाश व्याप्त है। इस समय मुक्ति को चाहने वाले तुम्हारा पुत्र और ये कन्याएं व तुम मेरे कहने से गंगा यमुना के संगम में माघ स्नान करो। त्रिवेणी के जल के प्रभाव से तुम्हारे पहले किए हुए सारे पाप धुल जाएंगे और इसके महाफल से संपूर्ण वैभव को तुम प्राप्त करोगे। ऋषि के ऐसे सत्य तथा उल्लंघन न करने योग्य वचन को सावधानी से सुनकर वे सब उत्कंठित चित्त से स्नान करने लगे। तब उसी क्षण संगम में स्नान करने से उनकी पिशाचिता नष्ट हो गई। सबने अपने अपने पूर्व शरीर को प्राप्त कर लिया। वेदनिधि ने अपने पुत्र तथा दिव्य रूप वाली अति सुंदरी कन्याओं को देखकर और प्रसन्नचित्त होकर प्रीतिपूर्वक लोमेश जी को संतुष्ट किया और कहा कि आपके अनुग्रह से ही ये सब बड़े पाप से निर्मुक्त हो गए हैं। हे ऋषि श्रेष्ठ, अब इन बालकों के योग्य धर्म को आप हमें बताइए। तब लोमेश ऋषि बोले कि इस युवा कुमार ने वेदों का अध्ययन समाप्त कर लिया है। मैं प्रीतिपूर्वक कहता हूँ, अतः इन अनुराग करने वाली कन्याओं के साथ पाणी ग्रहण कर लेवे। तब लोमेश जी और अपने पिता की आज्ञा से ब्रह्मचारी बटुक ने विवाह की विधि से सुंदर द्रव्य तथा मंत्रों से एवं ऋषियों से मंगल किए जाने पर धर्म पूर्वक पांचों कन्याओं से पाणी ग्रहण कर लिया। इन कन्याओं के पूर्ण मनोरथ सफल हुए और ये सब बड़ी प्रसन्न हुई। वह कुमार भी अति संतुष्ट हुआ। लोमेश ऋषि उनको आज्ञा देकर और उनसे नमस्कृत होने पर देवताओं से सेवित मेरू पर्वत पर अपने आश्रम में चले गए। तब हे राजन, वेदनिधि अपने पुत्र तथा पांचों बहुओं को साथ लेकर प्रसन्नचित होकर कुबेर के नगर को चले गए। धर्म से बंधक, पिता का द्रोही, गुरु की पत्नी में रत, कन्या की बिक्री करने वाला, विष्णु तथा ब्राह्मण से द्रोह करने वाला मनुष्य भी इस पवित्र कथा को सुनकर शुद्धि प्राप्त करता है। यह तीर्थ मन चाहा और मोक्ष फल को देने वाला है तथा गोपनीय है। जिनकी श्रद्धा न हो उनसे यह कथा गुप्त रखनी चाहिए। उनसे हे सूत जी के पुत्र यह कथा कभी नहीं कहनी चाहिए। जो इस कथा को पढ़ता, सुनता और सुनाता है वही ब्राह्मण, विष्णु, देवता, ब्रह्मा और शंकर है। वही विष्णु का सायुज्य लोक प्राप्त करता है। यह पुण्यमय है जो पापों को हरने वाली है। यह धन्य है जो बुरे स्वप्नों का नाश करने वाली है। इस महात्म्य को सुनकर इसके पढ़ने वाले का पूजन करे। गो, भूमि, सुवर्ण, वस्त्र देने से विष्णु भगवान प्रसन्न होते हैं। जो इस दिव्य महात्म्य को सुनता और याद करता है वह सब पापों से छूटकर विष्णु लोक को प्राप्त होता है और उसकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती है। वह सुरलोक को विजय करता है जो धर्महीन के लिए दुर्लभ है। इस महात्म्य को ब्रह्मा जी ने पहले वशिष्ठ मुनि से कहा था, फिर दत्तात्रेय जी से कहा, उसके पश्चात वशिष्ठ मुनि ने राजा दिलीप से कहा और मैंने यह कार्तवीर्य को सुनाया। जिसके घर में लिखा हुआ यह महात्म्य सर्वदा पूजा जाता है, उसके घर में सर्वदा भगवान नारायण पूजित रहते हैं। पुष्कर तीर्थ में, प्रयाग में, गंगा सागर में, देवालयों में, कुरुक्षेत्र में, विशेषकर काशी में इसका पाठ अवश्य करना चाहिए। पुष्कर तीर्थ में ग्रहण में इसका पाठ करने से दुगना फल मिलता है तथा जो मन लगाकर इसको सुनता है और पुराण बांचने वाले ब्राह्मण का पूजन करता है तथा हे सूत जी के पुत्र, गाय, भूमि, वस्त्र, आभूषण इत्यादि अमूल्य पदार्थ दान में देता है, उसको किसी प्रकार की कोई पीड़ा नहीं सताती। वह इस संसार के समस्त सुखों को भोग करवाने के बाद वैष्णव पद को प्राप्त होता है। आइए अब हम माघ स्नान की एक पवित्र पौराणिक पुण्य फल देने वाली कथा को सुनते हैं। एक बार बहुत छोटा सा गांव था। उस गांव में एक राजा के दो रानियां थी। राजा की बड़ी रानी बड़ी ही धार्मिक प्रवृत्ति की थी। वह सभी तरह के व्रत, उपवास और दान पुण्य किया करती थी, जबकि राजा की छोटी रानी बहुत ही सुंदर थी और वह राजा को सबसे अधिक प्रिय थी। राजा को छोटी रानी से दो पुत्र हुए। दोनों रानियां अलग-अलग महल में रहती थी। पहले तो राजा कभी-कभार बड़ी रानी के महल में चले जाया करते थे, लेकिन जब राजा को छोटी रानी से दो पुत्र हुए तो राजा ने बड़ी रानी की तरफ ध्यान देना ही छोड़ दिया। बड़ी रानी ने इसे अपना भाग्य समझकर स्वीकार कर लिया।
अब बड़ी रानी अपना पूरा समय भजन कीर्तन पूजा पाठ में बिताने लगी। तब एक बार की बात है, राजा के राजपुरोहित ने बड़ी रानी के दुख को जान लिया। तब उन्होंने बड़ी रानी से कहा कि महारानी जी, माघ मास का महीना लगने वाला है, आप माघ मास का स्नान और व्रत करो, माधव भगवान आपकी सभी मनोकामनाओं को पूरी करेंगे। तब बड़ी रानी पुरोहित जी से पूछने लगी कि पुरोहित जी, माघ मास का स्नान और व्रत करने की क्या विधि है, इसकी क्या कथा कहानियां हैं और क्या महात्म्य है, भोजन में क्या खाते हैं, मुझे इसकी कोई जानकारी नहीं, कृपया करके आप मुझे माघ मास के स्नान और व्रत की पूरी विधि बताइए। तब पुरोहित जी बोले कि बड़ी रानी जी, मेरी पत्नी आपको माघ मास का महात्म्य कथा कहानियां सुनाने आ जाया करेगी। ऐसा कहकर पुरोहित जी चले गए। पांच दिन बाद जब माघ मास का महीना लगा तो पुरोहितानी बड़ी रानी के महल में आकर उन्हें माघ मास की कथा कहानियां और महात्म्य सुनाने लगी। इस तरह पंद्रह दिन निकल गए। तब एक दिन जब पुरोहितानी बड़ी रानी के महल में माघ मास का महात्म्य और कथा कहानियां सुनाने जा रही थी तो छोटी रानी ने देख लिया। तो छोटी रानी ने पुरोहितानी को खुद के महल में दासी को भेजकर बुलवाया और बड़ी रानी के महल में जाने का कारण पूछने लगी। तो पुरोहितानी ने पूरी बात बताई। तब छोटी रानी ने पुरोहितानी को भड़का दिया कि तुम पंद्रह दिन से बड़ी रानी को माघ मास का महात्म्य और कथा कहानियां सुना रही हो, बदले में बड़ी रानी तुम्हें क्या दक्षिणा देती है? तो पुरोहितानी ने कहा कि मुझे अब तक उन्होंने कोई दक्षिणा नहीं दी। छोटी रानी ने पुरोहितानी से कहा कि तुम आज उनसे मुंह मांगा दान मांगना। उसके बाद पुरोहितानी बड़ी रानी के महल में गई। जाते ही बड़ी रानी से बोली कि महारानी जी, मैं पंद्रह दिन से आपको माघ मास की कथा कहानियां और महात्म्य में सुना रही हूँ और माघ मास के देवता का पूजन भी करवा रही हूँ, लेकिन आपने मुझे अब तक कोई दक्षिणा नहीं दी। बिना दक्षिणा के पूजा पाठ और महात्म्य का पूरा फल प्राप्त नहीं होता। तब बड़ी रानी पुरोहितानी से बोली कि पुरोहितानी जी, मैं माघ मास की पूर्णिमा के दिन व्रत का उद्यापन करूंगी, उस दिन मैं आपको अच्छी दक्षिणा दे दूंगी। यह सुनकर पुरोहितानी खुश हो गई और उसके बाद वह अपने घर चली गई। पुरोहितानी के जाने के बाद बड़ी रानी सोच में पड़ गई कि मैंने पुरोहितानी को बोल तो दिया, लेकिन मैं उन्हें दक्षिणा में क्या दूंगी। तभी बड़ी रानी को याद आया कि उनकी माँ की दी हुई सोने चांदी के तार जड़ी चुंदड़ी की साड़ी पड़ी है, मैं वही साड़ी पुरोहितानी को दक्षिणा में दे दूंगी। उसके बाद जब माघ मास की पूर्णिमा तिथि आई तो बड़ी रानी ने माघ मास के व्रत के उद्यापन में पुरोहितानी को भोजन खिलाकर वही चुंदड़ी दक्षिणा में दे दी। पुरोहितानी असली सोने चांदी के तारों जड़ी चुंदड़ी की साड़ी पाकर बहुत खुश हुई।
जब पुरोहितानी साड़ी लेकर जाने लगी तो छोटी रानी ने देख लिया। छोटी रानी ने अपनी दासी को भेजकर पुरोहितानी को खुद के महल में बुलवाया और पूछा कि बता, बड़ी रानी ने तुझे क्या दक्षिणा दी? तो पुरोहितानी ने चुंदड़ी की साड़ी दिखाते हुए कहा कि बड़ी रानी ने मुझे दक्षिणा में यह चुंदड़ी की साड़ी दी है। उसके बाद छोटी रानी ने पुरोहितानी को भेज दिया और वह खुद नाराज होकर कोप भवन में बैठ गई। शाम को राजा जब शिकार खेल कर महल में आए और छोटी रानी को कोप भवन में बैठे हुए देखा तो पूछने लगे कि तुम्हारी नाराजगी का क्या कारण है? किसी ने तुम्हें कुछ कहा है तो वो बताओ, मैं उसे कठोर दंड दूंगा। तब छोटी रानी राजा से बोली कि महाराज, आज बड़ी रानी ने माघ मास के व्रत के उद्यापन में पुरोहितानी को एक चुंदड़ी की साड़ी दी है, मुझे वही साड़ी चाहिए। राजा ने कहा कि हे रानी, वह साड़ी तो उनकी माँ ने उन्हें दहेज में दी थी, मैं वह साड़ी उससे कैसे मांग सकता हूँ? और एक बार अगर कोई चीज दान में दे दी जाए तो उसे तो मांगना भी नहीं चाहिए। लेकिन छोटी रानी नहीं मानी। छोटी रानी के जिद के आगे राजा को हार माननी पड़ी। तब राजा बड़ी रानी के महल में गए और उसे पूरी बात बताई और कहा कि हे रानी, तुम वह चुंदड़ी की साड़ी पुरोहितानी से वापस मांग लो, क्योंकि वह साड़ी छोटी रानी को चाहिए। ऐसा कहकर राजा वापस छोटी रानी के कक्ष में आ गए। उधर बड़ी रानी सोच में पड़ गई कि दक्षिणा में दी हुई चीज को वापस कैसे मांगा जाए। पूरी रात वह विष्णु भगवान को याद करती रही। तब बैकुंठ में बैठे भगवान विष्णु ने सोचा कि बड़ी रानी के सत का मान तो रखना ही पड़ेगा। तब अर्धरात्रि को भगवान विष्णु बड़ी रानी के स्वप्न में आए और कहने लगे कि हे पुत्री, तुम चिंता मत करो, मैं तुम्हारे माघ मास के स्नान और व्रत से बहुत खुश हुआ। मैं तुम्हें वरदान देना चाहता हूँ, तुम वरदान मांगो। तब बड़ी रानी ने विष्णु भगवान को पूरी बात बताई कि राजा जी वही साड़ी मांगना चाहते हैं जो मैंने माघ मास के उद्यापन में पुरोहितानी को दक्षिणा में दे दिया। अब मैं वही साड़ी पुरोहितानी से कैसे मांगूं? कृपया करके आप मुझे एक चुंदड़ी की साड़ी दे दीजिए। तब भगवान विष्णु ने कहा कि हे पुत्री, कल सुबह जब तू सोकर उठेगी तो तुलसी के क्यारे में तुझे ऐसी ही चुंदड़ी की साड़ियों का ढेर मिलेगा। तो उनमें से कोई सी भी एक साड़ी उठाकर राजा को दे देना। ऐसा कहकर भगवान अंतर्ध्यान हो गए और बड़ी रानी को भी नींद आ गई। सुबह जब बड़ी रानी सोकर उठी तो उसे अपने स्वप्न वाली बात याद आई। वह उसी समय भागी भागी तुलसी क्यारे के पास गई तो उसने देखा वहां चुंदड़ी की साड़ियों का ढेर पड़ा था।
यह देखकर बड़ी रानी बहुत खुश हुई। उसने माघ मास के देवता को धन्यवाद दिया। स्नान आदि करके, पूजा आदि करके जब वह बैठी ही थी कि तभी राजा छोटी रानी को साथ लेकर बड़ी रानी के महल में गए और बड़ी रानी से चुंदड़ी की साड़ी मांगने लगे। तब बड़ी रानी राजा को और छोटी रानी को लेकर खुद के तुलसी क्यारे के पास गई और चुंदड़ी की साड़ियों के ढेर में से एक साड़ी उठाकर राजा को देने लगी। राजा और छोटी रानी चुंदड़ी की साड़ियों का ढेर देखकर पूछने लगे कि ये इतनी सारी साड़ियाँ कहाँ से आई, कि तभी राजपुरोहित जी भी वहां आ गए। राजपुरोहित जी चुंदड़ी की साड़ियों का ढेर देखकर पूरा माजरा समझ गए। तब राजपुरोहित जी ने राजा से कहा कि महाराज, छोटा मुंह और बड़ी बात कह रहा हूँ। ये चुंदड़ी की साड़ियाँ बड़ी रानी को उनके माघ मास के स्नान और व्रत के प्रताप से भगवान विष्णु ने दी है। यह सुनकर राजा को और छोटी रानी को बहुत पछतावा हुआ। तब राजा ने छोटी रानी से कहा कि हे रानी, तुम्हें भी बड़ी रानी से सीखना चाहिए। उसके बाद राजा बड़ी रानी को भी बड़े ही प्रेम और आदर के साथ रखने लगे। उसके तीन महीने के बाद ही बड़ी रानी को भी गर्भ ठहर गया और नवे महीने में बड़ी रानी को दो जुड़वा पुत्र पैदा हुए। उसके बाद राजा ने पूरी नगरी में ये ढिंडोरा पिटवा दिया कि सभी को माघ मास का स्नान और व्रत करना चाहिए। साल भर बाद जब दोबारा माघ का महीना लगा तो राजा और छोटी रानी ने बड़ी रानी के साथ माघ मास का स्नान और व्रत किया और वे इस जीवन के समस्त सुखों को भोग करवाने के बाद मोक्ष को प्राप्त हुए। घटती हो तो पूरी हो, पूरी हो तो परवान चढ़े, भूले बिसरे नाम तेरे भंडार में भरे। आइए अब हम माघ स्नान की एक पौराणिक कथा सुनते हैं। संसार में प्रत्येक प्राणी को अपने कर्मों का फल भोगना ही पड़ता है। इन पाप कर्मों से कभी मुक्ति नहीं मिलती। पाप कर्म का फल किसी योनि में भुगतना पड़ता है, यह उस कर्म पर निर्भर करता है। अगर पाप कर्म ज्यादा हैं तो उन्हें भुगते बिना मुक्ति नहीं मिलती। जो मनुष्य विधवा सती साध्वी महिला को परेशान करता है वह अगले जन्म में भेड़िया, फिर कुत्ता, फिर गिद्ध, सियार, इन जन्मों में जन्म लेने के बाद ही वह फिर मनुष्य योनि को पाता है। जो पुरुष अपने पिता समान बड़े भाई के धन के हिस्से को धोखे से हड़प लेते हैं वह क्रोच नाम के पक्षी की योनि में और फिर बाद में पिशाच की योनि को पाते हैं। चोरी करना महापाप है। अगर कोई इंसान अपने जीवन काल में एक बार भी चोरी करता है तो वह छछूंदर की योनि में जन्म लेता है।
किसी भी जीव की हत्या घोर पाप की श्रेणी में गिना जाता है, फिर यह हत्या एक छोटी सी चींटी की ही क्यों न हो। अगर कोई व्यक्ति अपने की हत्या धोखे से करता है तो वह 200 बरस तक गधे की योनि को पाता है। वेद व्यास जी ने एक बार कहा था कि जो मनुष्य हमेशा दूसरों की मदद करता है, पशु पक्षियों, जीव जिनावरों पर दया भाव रखता है, गरीबों जरूरतमंदों की निस्वार्थ भाव से सेवा करता है, अपने जीवन काल में कुएं, तालाब, बावड़ी खुदवाता है, वह मनुष्य हर जन्म में मनुष्य की ही योनि को पाता है। अगर मनुष्य चाहता है कि उसे मनुष्य की योनि मिले तो उसे कोई पाप कर्म नहीं करना चाहिए, लेकिन पूर्व जन्म में किए गए पापों का फल भोगे बिना उस मनुष्य की मुक्ति संभव नहीं है, क्योंकि पूर्व जन्म के पाप एक बीज के रूप में पनपते रहते हैं, जिन्हें भोगे बिना मनुष्य सुख नहीं पा सकता। बुरे कर्मों को भोगने के लिए ही उसका पुनर्जन्म होता है। अगर पाप कर्म कम है तो वह मनुष्य उसी जन्म में भोग लेता है, लेकिन अगर किसी मनुष्य के पाप ज्यादा और पुण्य कम है तो उसे अगले जन्म में भी इन्हें भोगना पड़ेगा। जो मनुष्य अपने बड़े बुजुर्गों का अपमान करते हैं, उन्हें घर से बेदखल करते हैं, उन्हें धर्मराज जी खुद सजा देते हैं। उन्हें गरम तेल के कड़ा में तब तक डुबोए रखा जाता है जब तक कि उनकी पूरी चमड़ी गल नहीं जाती। जो मनुष्य अच्छे कर्म करता है उसे हर जन्म में मनुष्य की योनि ही प्राप्त होती है। मनुष्य के चार कर्म होते हैं। पहला काम्य कर्म, ऐसे कर्म जो किसी मदद से किए जाएं। दूसरे निष्काम्य कर्म जो बिना किसी स्वार्थ के किया जाए, और तीसरा संचित कर्म अर्थात प्रारब्ध के सहेजे हुए कर्म। चौथा निषिद्ध कर्म अर्थात ऐसे बुरे कर्म जिन्हें किसी भी इंसान को नहीं करना चाहिए। अच्छे कर्मों का फल अच्छा और बुरे कर्मों का फल बुरा ही होता है। इसी तरह हमारे सुख दुख भी अच्छे और बुरे कर्मों का ही नतीजा है। सबसे बड़ा पाप जीव हत्या का है और एक अबला नारी की इज्जत लूटने का पाप भी सबसे बड़े पाप की श्रेणी में गिना जाता है। पाप कर्म से मुक्ति का बहुत सरल उपाय है कि माघ मास में नियमों का धारण करना, भगवान मधुसूदन की पूजा करना, महादेव जी के जल अभिषेक करना। मनुष्य अगर शिवलिंग पर एक लोटा जल भी माघ मास में चढ़ा देता है तो उसको उसके पाप कर्मों से उसी क्षण मुक्ति मिल जाती है। उसके जीवन भर के सभी पाप कर्मों से उसे मुक्ति मिल जाती है। गो हत्या का पाप घोर पाप की श्रेणी में गिना जाता है। इसका दंड मनुष्य के पूरे परिवार को भोगना पड़ता है। लेकिन अगर अज्ञानतावश गोहत्या हो जाए तो इसका प्रायश्चित करके इस पाप से मुक्ति पाई जा सकती है। उस मनुष्य को रोज गायों की सेवा करनी चाहिए। रोज गौशाला में गायों को हरा चारा, गुड़ और चने की दाल खिलानी चाहिए। गोपाष्टमी के दिन विशेष रूप से सेवा करनी चाहिए, व्रत रखना चाहिए। जो मनुष्य ऐसा करता है वह गोहत्या के पाप से छूट सकता है। प्रारब्ध पहले रचा पीछे रचा शरीर, तुलसी चिंता क्यों करे भजले श्री रघुवीर। इस संबंध में एक पुरानी कथा इस प्रकार है। एक बार एक गांव में एक ब्राह्मण परिवार था। वह ब्राह्मण प्रभु भक्ति में हमेशा लीन रहता था। वह भगवान विष्णु का परम भक्त था। जब तक उसका शरीर उसका साथ देता रहा वह हर साल माघ स्नान और व्रत करता रहा। लेकिन जब उसके शरीर ने साथ छोड़ दिया तो वह सिर्फ माघ स्नान करके और पूजा करके ही रहने लगा। तब धीरे धीरे वह बुढ़ा हो गया, बीमार हो गया और उसकी पत्नी की मृत्यु हो गई। उसके चार बेटा बहू पोते पोतियों का भरा पूरा परिवार था। पहले वह अपने एक कमरे में अकेले रहता था। जब उसने बिस्तर पकड़ लिया तब उसके बेटा बहुओं ने उसकी खाट को कमरे में से निकालकर आंगन में डाल दिया। जब उसने खाट पकड़ ली और सारे काम ही वह बिस्तर पर करने लगा तो कोई न कोई बेटा उसे शौच आदि से निवृत्त करा के उसके कपड़े बदल दिया करता था। लेकिन धीरे धीरे सभी बेटा बहुओं पोते पोतियों ने उसकी सेवा करना छोड़ दिया। लेकिन धीरे धीरे सभी बेटा बहू पोते पोती आवाज लगाने पर भी उसके पास नहीं आते थे। वह बिस्तर पर पड़ा पड़ा ही शौच आदि करने लगा। तब उस ब्राह्मण ने भगवान विष्णु को याद किया और कहा कि हे प्रभु, मेरी गति इतनी बुरी क्यों है? मैं खुद का कोई काम नहीं कर सकता, अब आप मुझे उठा लीजिए। हे प्रभु, मेरी ऐसी गति क्यों हो गई? जिन बेटा बहुओं के लिए, जिन पोते पोतियों के लिए मैंने जीवन भर धन कमाया, आज उन्होंने ही मेरा साथ छोड़ दिया है। हे प्रभु, अब आप मुझे उठा लीजिए। और वह करुण रुदन करने लगा। तभी उसके पास एक लड़का आया। अपने कोमल हाथों से उसने ब्राह्मण को शौच आदि से निवृत्त कराया, कपड़े बदलवाए और भोजन कराया और उसे पलंग पर सुला दिया। इस तरह वह लड़का रोज उस ब्राह्मण की सेवा करने के लिए आने लगा। तब एक रात को ब्राह्मण ने मनी मन सोचा कि मेरे बेटे पोते तो आवाज लगाने पर भी मेरे पास नहीं आते हैं, फिर मेरी सेवा करने यह कौन आता है। तब एक रात को उस ब्राह्मण ने उस लड़के का हाथ पकड़ लिया और बोला कि हे पुत्र, तुम कौन हो? तुम क्यों मेरी सेवा करते हो? बिना आवाज लगाए ही तुम बेनागा मुझे शौच आदि से निवृत्त करा के कपड़े बदलवाते हो, भोजन कराते हो। आज तो तुम्हें सच्चाई बतानी ही पड़ेगी।
तभी उस लड़के ने अपना वास्तविक रूप ब्राह्मण को दिखाया। शंख, चक्र, पद्म, गदाधारी भगवान विष्णु उसके सामने खड़े थे। वह बूढ़ा ब्राह्मण हाथ जोड़कर केवल इतना ही बोला कि हे प्रभु, आप मेरे गंदे काम करने क्यों आते हैं? मुझे शौच आदि से निवृत्त करवाने आते हो। हे प्रभु, इससे तो अच्छा होता कि आप मुझे उठा लेते। तब भगवान विष्णु ने कहा कि हे ब्राह्मण, प्रारब्ध भुगते बिना मुक्ति संभव नहीं है। प्रारब्ध तो तुम्हें भोगने ही पड़ेंगे। तू हर समय मेरे नाम की स्तुति करता था, मेरी पूजा पाठ करता था, माघ मास में स्नान करता था, इसीलिए मैं तेरी सेवा करने के लिए आता हूँ। तब वह ब्राह्मण बोला कि हे मधुसूदन, क्या मेरे प्रारब्ध आपकी कृपा से भी बड़े हैं? आप अपनी कृपा से मेरे प्रारब्ध को क्यों नहीं काट देते? तब भगवान विष्णु ने ब्राह्मण से कहा कि हे ब्राह्मण, मेरी कृपा से तेरे प्रारब्ध तो कट जाएंगे, लेकिन अगले जन्म में तुझे फिर इन्हें भोगना ही पड़ेगा। प्रारब्ध को भोगे बिना मुक्ति संभव नहीं है। प्रारब्ध तो हर जन्म में भोगने ही पड़ते हैं। हे ब्राह्मण देव, मैं चाहता हूँ कि तू इस जन्म में ही अपने प्रारब्ध भोग ले, ताकि तेरा अगला जन्म सुधर जाए। इस प्रकार भगवान विष्णु उसे ऐसा कहकर अंतर्ध्यान हो गया। इस तरह उस ब्राह्मण को अपने पूर्व जन्म के सभी पाप कर्म इस जन्म में भोगने पड़े। अगला जन्म उसका सुधर गया और अगले जन्म में वह चक्रवर्ती राजा बना। माघ मास का स्नान करने का फल उस ब्राह्मण को इस जन्म में ही नहीं, अगले जन्म में भी मिला। घटती हो तो पूरी हो, पूरी हो तो परवान चढ़े, भूले बिसरे नाम तेरे भंडार में भरे। इस तरह आज हमने माघ मास का 28वां अध्याय सुना, साथ ही 28वें दिन की पुण्यफल देने वाली कथा सुनी। आशा करती हूँ यह आपको जरूर पसंद आएगी। मेरे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। आगे आने वाली कथा कहानी के लिए भी आप इसी तरह मेरे साथ बने रहें। धन्यवाद।